Hello and welcome to your own channel GeoStars. Today we will be going to talk about Africa continent. आज हम अफ्रीका महाद्वीप के विषय में बात करेंगे। अफ्रीका महाद्वीप क्षेत्रफल एवं जनसंख्या के आधार पर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। अफ्रीका में कुल देशों की संख्या 55 है, जिसमें 49 देश मुख्य भूमि पर हैं तथा 6 द्वीपीय देश हैं। दक्षिणी सूडान, जो आरंभ में सूडान का भाग था, जुलाई 2011 में इससे विलग हो गया तथा ईसाई बाहुल्य वाला अलग देश बन गया। अफ्रीका में प्रत्येक देश की अपनी मुद्रा, झंडा, अपना एंथम, इतिहास, संगीत व अपनी पहचान है। यहाँ 2000 से भी अधिक भाषाएं बोली जाती हैं तथा यहाँ 3000 से भी अधिक प्रकार के एथनिक ग्रुप पाए जाते हैं। यदि हम क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से अफ्रीका महाद्वीप का सबसे छोटा देश सेशल द्वीप है, जो तंजानिया के पूर्व में हिंद महासागर में स्थित है, जबकि जनसंख्या के आधार पर अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश नाइजीरिया है। अफ्रीका महाद्वीप का क्षेत्रफल 11.7 मिलियन वर्ग है। क्षेत्रफल की दृष्टि से ही अफ्रीका का सबसे बड़ा देश अल्जीरिया है। अफ्रीका विश्व का एकमात्र ऐसा देश है जिसकी तीन राजधानियां हैं, प्रिटोरिया, ब्लूमफोंटेन, केप टाउन। दक्षिण अफ्रीका की सबसे बड़ी और मुख्य सिटी जोहान्सबर्ग है। यहाँ सोने के विशाल भंडार के कारण इसे स्वर्ण नगर या सिटी ऑफ गोल्ड भी कहा जाता है। विषुवत रेखा अफ्रीका के छह देशों Gabon, Congo, Democratic Republic of Congo, Uganda, Kenya तथा सोमालिया से होकर गुजरती है। अफ्रीका का उत्तर पूर्वी भाग को हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है, जिसमें तीन देश आते हैं, सोमालिया, इथोपिया तथा जिबूटी। अफ्रीका का सबसे बड़ा माउंटेन माउंट किलिमंजारो है, जो तंजानिया में अवस्थित है। निम्नतम बिंदु लेक आसल है, जो कि जिबूटी में है। Largest desert Sahara, longest river Nile, largest lake Victoria, largest island Madagascar तथा लार्जेस्ट वाटरफॉल विक्टोरिया फॉल है। प्रादेशिक रूप से अफ्रीका को पांच भागों में विभक्त किया जा सकता है। उत्तरी अफ्रीका जहां सात देश, पश्चिमी अफ्रीका में पंद्रह देश, मध्यवर्ती में नौ, पूर्वी में चौदह और दक्षिणी अफ्रीका में दस देश सम्मिलित हैं। भूगर्भीय दृष्टि से अफ्रीका आरंभ में गोंडवाना लैंड का भाग था, जिसमें दक्षिण अमेरिका, अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया, मेडागास्कर तथा भारत के प्रायद्वीपीय भाग सम्मिलित थे। जुरासिक काल के अंतिम चरण में तथा क्रिटेशियस काल के आरंभ में ये भूभाग अलग हो गया। ये ऊंचे पठारों का महाद्वीप है, जिसका निर्माण कठोर चट्टानों से हुआ है। इसे लावा निर्मित पठार का शील्ड भी कहते हैं।
यदि हम अफ्रीका को ध्यान से देखें तो इसके उत्तर में भूमध्य सागर एवं यूरोप महाद्वीप, पश्चिम में अंध महासागर, दक्षिण में अंध महासागर तथा पूर्व में अरब सागर व हिंद महासागर है। पूर्व में स्वेज भू भूडमरू मध्य इससे एशिया से जोड़ती है। जिब्राल्टर जल डमरू मध्य इसे उत्तर में यूरोप महाद्वीप से अलग करती है। अफ्रीका शब्द बर्बर भाषा के शब्द इफ्री से हुआ है, जिसका अर्थ गुफा में रहने वाली जातियों से है। इतिहासकारों का मानना है कि सबसे पहले मानव का जन्म व विकास अफ्रीका में हुआ। इसी कारण इस महाद्वीप को मानव सभ्यता की भूमि माना जाता है और बाद में अफ्रीका से ये दूसरे महाद्वीपों में जाकर बस गए। अफ्रीका ऊँचे पठारों का महाद्वीप है, जिसका निर्माण कठोर चट्टानों से हुआ है। इस लावा निर्मित पठार का शी, का शील्ड भी इसे कहते हैं। अफ्रीका महाद्वीप का धरातल प्राचीन गोंडवाना लैंड का ही भाग है। अफ्रीका महाद्वीप को आठ भौतिक भूभागों में विभक्त किया जा सकता है। सहारा, सहेल, इथोपिया की उच्च भूमि, savanna, Swahili coast, rain forest, African Great Lakes तथा दक्षिणी अफ्रीका। अफ्रीका में ऊँचे वलित पर्वत श्रेणियों का अभाव है। इस पठारी महाद्वीप में कुछ छोटी पर्वत श्रेणियां पाई जाती हैं। मुख्य पर्वत एटलस माउंटेन तथा ड्रेकन्सबर्ग है। माउंट किलिमंजारो अफ्रीका की सर्वोच्च चोटी है, जो ज्वालामुखी पर्वत भी है तथा दूसरी मुख्य चोटी माउंट केनिया है। टिमेड, इथोपियन कटांगा, बाई मुख्य पठार हैं। अफ्रीका का एक तिहाई भूभाग मरुस्थल है। सहारा विश्व का दूसरा बड़ा मरुस्थल है। इसके अलावा कालाहारी व नामिब भी यहाँ पर पाए जाने वाले मुख्य मरुस्थल हैं। मुख्य बेसिन चड, सूडान, कॉन्गो व कालाहारी बेसिन है। अफ्रीका की तटीय रेखा 30,500 किलोमीटर है, जो अत्यधिक सीधी व सपाट है, जिसके कारण यहाँ खाड़ी, एस्चुरी व प्राकृतिक हार्बर का अभाव पाया जाता है। सियर लियोन व लाइबेरिया की तटीय रेखा को ग्रेन कोस्ट कहा जाता है। आइवरी कोस्ट को आइवरी तट रेखा, घाना को गोल्ड कोस्ट तथा टोंगो, बेनिन तथा नाइजीरिया को स्लेव कोस्ट कहा जाता है। Madagascar, Zanzibar, Pemba, Mauritius, Seychelles, Indian Ocean के और केप वर्डी तथा फर्नांडो पो अटलांटिक महासागर के मुख्य आइलैंड हैं। पूर्वी अफ्रीका विश्व की विशालतम भूभ्रंश घाटी बनाता है, जो न्यासा झील के दक्षिण से उत्तर में लाल सागर, स्वेज की खाड़ी, अकाबा की खाड़ी से मृत सागर तक विस्तृत है।
अफ्रीका में कई मुख्य नदियाँ व झीलें पाई जाती हैं। नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। इसके अलावा Niger river, Congo, Zambezi, Limpopo तथा ऑरेंज नदियाँ यहाँ की मुख्य नदियाँ हैं। अफ्रीका में पाँच बड़ी झीलें विक्टोरिया, टेंगानिका, न्यासा, चड ये मुख्य पाँच बड़ी झीलें हैं। अफ्रीका एक ऐसा महाद्वीप है जिसे इक्वेटर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तथा केप्रिकॉन तीनों होकर गुजरती हैं। इक्वेटर बीच से गुजरने के कारण यहाँ उष्णकटिबंधीय जलवायु पाई जाती है। जलवायु में यहाँ बहुत सी विविधता पाई जाती है। पश्चिम भाग में सर्वाधिक वर्षा, वहीं इक्वेटर से दूरी बढ़ने पे वर्षा कम हो जाती है। वायु राशि के मूवमेंट के आधार पर यहाँ को यहाँ अफ्रीका को आठ जलवायु प्रदेशों में विभक्त किया जा सकता है। गर्म मरुस्थलीय क्षेत्र, अर्ध शुष्क जलवायु क्षेत्र, उष्ण कटिबंधीय तर व शुष्क क्षेत्र, विषुवत रेखीय क्षेत्र, भूमध्य सागरीय क्षेत्र, आर्द्र उष्ण कटिबंधीय समुद्री जलवायु क्षेत्र, गर्म शीतोष्ण उच्च भूमि तथा पर्वतीय जलवायु प्रदेशों में विभक्त किया जा सकता है। मोटे तौर पर अफ्रीका को तीन जलवायु क्षेत्रों में भी बांटा जा सकता है: उष्ण जलवायु प्रदेश, अर्ध उष्ण जलवायु प्रदेश तथा उच्च भूमि प्रदेश। प्राकृतिक वनस्पति जलवायु के समान यहाँ वनस्पति में भी बहुत विभिन्नता मिलती है। विषुवत रेखा के समीप सघन वन, ऊँचे वृक्ष तो मानसूनी क्षेत्र में पर्णपाती वन, वहीं उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान सवाना, शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान वेल्ड, इसके अलावा मिश्रित व कोणधारी वन भी पाए जाते हैं। यहाँ बंदर, हाथी, गोरिल्ला, मगरमच्छ, दरियाई घोड़ा, छिपकली, गेंडा, जिराफ, जेब्रा, एंटीलोप, चीता, गीदड़, लकड़बग्घा मुख्य जानवर पाए जाते हैं। पक्षियों में flamingo, kingfisher, heron, pelican, hornbill, शुतुरमुर्ग तथा असंख्य कीट पतंगे, सीसी मक्खी, कोबरा, अजगर, छिपकली, बिच्छू पाए जाते हैं। अफ्रीका के 10 प्रतिशत भूभाग पर कृषि होती है। मक्का, चावल, कसावा, शकरकंद, मूंगफली मोटे अनाज के मुख्य फसलें हैं। नकदी या कैश क्रॉप में ताड़, मूंगफली, कोकोआ, कसावा, कपास आते हैं। ताड़ का एवं मूंगफली का तेल पश्चिम अफ्रीका से निकाला जाता है। अफ्रीका सिसल का सबसे बड़ा निर्यातक है, जो जूट के समान वानस्पतिक रेशा है, जिससे रस्सी और बोरियाँ बनाई जाती हैं। पूर्वी भाग में काजू उगाया जाता है।
अफ्रीका में सर्वाधिक चाय व जैतून उगाया जाता है। ज़ंजीबार व पेम्बा में लौंग, इलायची, नारियल उगाया जाता है, जो विश्व का 90 प्रतिशत लौंग यहीं पर उगाया जाता है। एशिया विश्व के मुख्य तेल उत्पादक देशों में से भी एक है। अल्जीरिया अफ्रीका का सबसे बड़ा व वर्ल्ड का नौवां प्राकृतिक गैस उत्पादक देश है। किम्बरले विश्व की सबसे बड़े हीरे की खान है। विश्व में सोना, हीरा तथा प्लैटिनम के उत्पादन में भी अफ्रीका पहला स्थान रखता है। यदि हम बात करें यहाँ के मुख्य उद्योग और जनसंख्या की, तो मुख्य उद्योग लोहा इस्पात, धातु निर्माण, रासायनिक उद्योग, वस्त्र उद्योग यहाँ के मुख्य उद्योग हैं और यहाँ के मुख्य औद्योगिक केंद्र इजिप्ट, प्रिटोरिया, जोहान्सबर्ग, डरबन इत्यादि हैं। अफ्रीका को मुख्य का मुख्य जनसंख्या घनत्व वाला क्षेत्र गिनी की खाड़ी तथा नील नदी घाटी, पूर्वी अफ्रीका की उच्च भूमि, मेडागास्कर, उत्तरी तट व दक्षिणी अफ्रीका है। सर्वाधिक नगरीकृत देश रीयूनियन है। 20 मार्च 2021 के अनुसार यहाँ की जनसंख्या 1.363 बिलियन थी। अफ्रीका में मुस्लिम जनसंख्या 52 प्रतिशत निवास करती है। इस्लाम अफ्रीका का सबसे बड़ा धर्म है, फिर ईसाई, हिंदुओं की संख्या यहाँ बहुत कम है। मॉरिशस एक लौता देश है जहाँ हिंदू की जनसंख्या 48 प्रतिशत है। With this we have come to the end of today's session. From now onwards, you can also join our membership. Members will be given special live sessions and many more facilities and notes too. So you can join membership according to your choice. Hope you would have liked today's video. If you have gained knowledge, please don't forget to press like button. Do like, share, and if not subscribe, do subscribe to get further notifications. At the end, I would like to say, अपने सपनों को सफल बनाने के लिए बातों से नहीं, रातों से लड़ना पड़ता है। Thank you so much. Stay safe, stay healthy and take care.